Hi everyone, this is Brijesh Singh. Once again welcome to my YouTube channel. बेटा आज आपको मैं एकदम इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ाऊंगा। उस टॉपिक का नाम है activity based costing. जो वादा किया था निभाया मैंने। बच्चों लोगों को बोला था activity based costing का कंसेप्ट कराऊंगा और उससे संबंधित कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे from CA Inter study material. ठीक है, तो activity based costing जो चैप्टर है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एग्जाम में 16 मार्क्स के लिए आता है और अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना है। इसके पीछे लॉजिक क्या है पहले वो समझा देता हूँ, लॉजिक और कंसेप्ट उसका, और उससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे बेटा अपन। ठीक है, वीडियो को अच्छे सुनना, हेडफोन यूज़ करो और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, मेरे को अच्छा लगेगा। किसी को अच्छा लगे या ना अच्छा लगे मुझे अच्छा लगेगा। ओके, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड लोग के साथ शेयर करना। तो बेटा जो activity based costing है एक्चुअली है क्या, तो बेटा, बेटा स्टडी मटेरियल में है ये। देखो जो खर्चे होते हैं, खर्चे प्रोडक्ट में जो ऐड करते हैं हम लोग, प्रोडक्ट बनाने में जो खर्चे होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, आपको मालूम है। कॉस्ट शीट में मैंने समझाया था, नहीं मिला तो playlist में देखो। प्रोडक्ट बनाने में दो टाइप का खर्चा लिया जाता है कस्टमर से, कुछ डायरेक्ट होते हैं कुछ इनडायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट खर्चे वो होते हैं जिसको आप मेजर कर सकते हो, direct material, direct labour, direct expense, वो तो सीधा सीधा प्रोडक्ट और सर्विस में ऐड किया जाएगा। अगर हम प्रोडक्ट बना के बेच रहे हैं तो प्रोडक्ट में ऐड किया जाएगा, अगर हम सर्विस दे रहे हैं तो सर्विस में ऐड किया जाएगा। तो कुछ खर्चे डायरेक्ट होते हैं तो वो तो सीधा सीधा प्रोडक्ट में ऐड हो जाएगा, लेकिन कुछ खर्चे इनडायरेक्ट होते हैं। इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट खर्चों को हम लोग ओवरहेड बोलते हैं, तो उसको कैसा बांटे प्रोडक्ट में, क्योंकि उसको तो आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, मेजर नहीं कर सकते उसको एग्जैक्ट किस प्रोडक्ट में कितना लगा। तो इनडायरेक्ट खर्चों को कैसा बांटना चाहिए, सुन रहे बेटा, इनडायरेक्ट खर्चों को कैसा बांटते हैं उसके ऊपर दो तरीका है। उसको इनडायरेक्ट खर्चा को हम कैसे बांटते हैं प्रोडक्ट के ऊपर, वो दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो है ट्रेडिशनल कॉस्टिंग, दूसरा activity based costing. Traditional costing क्या है कि हम लोग जितना भी इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं, फैक्ट्री खर्चे होते हैं, उसको मशीन आवर्स बेस पे बांट लेंगे, लेबर आवर बेसिस पे बांट लेंगे, वॉल्यूम का रेशियो में बांट लेंगे एटसेट्रा। ज़्यादा तो मशीन लेबर एटसेट्रा बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। ये ऑप्शन ये तरीके से हम लोग बांटते हैं किसको बेटा, इनडायरेक्ट खर्चे को। अगर हम ट्रेडिशनल तरीका फॉलो करते हैं, ट्रेडिशनल तरीका बहुत सारे इंडस्ट्रीज फॉलो करते थे, लेकिन ज़माना बदलते जा रहा है। आज लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ रहा है, नए नए कंपनी आ रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी बदल गया है। ट्रेडिशनल तरीका ये नहीं बोलूँगा गलत है बेटा, बस ये कि उसमें एकदम एक्यूरेसी 100% नहीं है। ओके, इसमें आंसर एक्यूरेट आता है activity based costing में, abc।
Activity based costing में क्या होता है, यहाँ कॉस्ट ड्राइवर का बेस पे हम लोग वसूल करेंगे पैसा। Cost driver, sir cost driver क्या होता है, मैं एकदम सिंपल में समझाऊंगा, चलेगा ना। टॉपिक को बाद में स्टार्ट करते हैं, थोड़ा टाइम प्लीज, थोड़ा टॉपिक के बाहर लेके चलता हूँ समझाने के लिए बेटा, फिर वापस टॉपिक में आते हैं ना, प्रॉमिस टॉपिक के अंदर आएंगे, ऐसा नहीं कि टॉपिक से बाहर ही चले जाएंगे। चलो टॉपिक को समझाने के लिए मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूँ आपको, ठीक है ना बेटा, ध्यान देना। कुछ एग्जाम्पल सुनो सर का, ये एग्जाम्पल समझेगा ना बेटा, चैप्टर बहुत अच्छा लगेगा। मैंने खरीदा है टमाटर, चार हज़ार रुपये खरीदा, ट्रक में खरीदा, पूरा लाने का मेरा खर्चा हुआ चार हज़ार रुपये, ठीक है। इसमें कितना किलो टमाटर है, हंड्रेड के जी टमाटर है। अब मेरे को इसका भाव पता लगाना ना, कस्टमर आके पूछेंगे ना कैसा किलो टमाटर, तो मैं किलो का भाव पता लगाने का, तो मैं क्या करूँगा, चार हज़ार को, चार हज़ार को रुपीज़ को हमेशा न्यूमेरेटर में रखो, चार हज़ार डिवाइड बाय सौ करो तो आपको पर किलो का भाव मिलेगा। पर किलो जीरो जीरो कट तो मतलब चालीस रुपया पर के जी। बोलो समझा, मतलब जो टमाटर मैं बेचूंगा यहाँ पर चालीस रुपया पर के जी बेचूंगा मुंबई में, ठीक है। अब सोचो हमारे पास दो कस्टमर है, एक मिस्टर ए आया, एक मिस्टर बी आया। मिस्टर ए का परिवार छोटा है, इनको केवल दो किलो टमाटर चाहिए, सुन रहे हो, दो किलो टमाटर चाहिए। मिस्टर बी जो है ना, इनको दस किलो टमाटर चाहिए, इनका परिवार बड़ा है। तो मेरे को बताओगे तो ए से कितना पैसा लो, टमाटर का रेट है चालीस रुपये पर के जी, अगर ए दो किलो लेता है तो उससे दो किलो का पैसा आप लोगे, यस सर, यस सर। तो देयरफॉर इससे कितना लोगे, दो किलो टमाटर लिया, किलो का भाव है चालीस रुपये, तो उस हिसाब से हम ए से फोर टू जा एट, अस्सी रुपये लेंगे। समझ में आ रहा है, उसने जितना डिमांड किया हम उससे उतना लेंगे। ऐसे बी ने दस किलो मांगा तो बी दस किलो मांगा टमाटर, किलो का भाव है चालीस रुपया, आपको, आपको अच्छे समझ गया, एज्यूम करता हूँ चार सौ। सर अभी पढ़ा है किधर, हाँ बरोबर है बेटा, पढ़ा है किधर। तो ए से अस्सी रुपये लोगे, बी से चार सौ रुपये लोगे, इक्वली नहीं लेंगे, जिसने जितना ज़्यादा लेगा उससे ज़्यादा पैसा लेंगे, जिसने जितना कम लिया उससे कम पैसा लोगे। ये तो टमाटर का एग्जाम्पल दिया आपको मैंने। आते हैं टॉपिक पे आते हैं, थोड़ा सब्र करो। टमाटर सोचो हमारा साइबर कैफे, सुन रहे बेटा, हमारा साइबर कैफे, तो हम कंप्यूटर भाड़े पे देते हैं, कंप्यूटर हमारा भाड़े पे देते हैं, उसमें इंटरनेट वगैरह कनेक्शन किया है बेटा। पाओगे चलो वो जो कंप्यूटर है ना, एक साल में हमारा खर्चा आता है सेवेंटी थ्री थाउजेंड, समझा, सब मिला के कंप्यूटर, इंटरनेट, वो जगह भाड़े पे लिया है, ओके, तो सब मिला के सेवेंटी थ्री थाउजेंड इलेक्ट्रिसिटी के साथ सेवेंटी थ्री थाउजेंड खर्चा आता है। अब मेरे को ये बताओ पूरा साल भर में कितना आवर्स कंप्यूटर चला वो देखना है हमको, क्योंकि जब लोग यहाँ पर इंटरनेट साइबर कैफे में आएंगे इंटरनेट एक्सेस करने के लिए, तो पूछ, कोई पूछेगा ना बेटा एक घंटे का चार्जेस कितना है? ऐसा नहीं पूछे ना कैसा किलो, नहीं, सबका अलग अलग मेजरमेंट होता है ना बेटा। टमाटर जब बेचोगे तो किलो में बोलोगे, कंप्यूटर वाले जब अपना सर्विस देंगे, सर्विस है ना, सर्विस, तो ये किस में बात करेंगे बेटा, ये आवर्स में बात करेंगे क्योंकि आवरली बेस पे चार्ज लेंगे वो लोग। तो सेवेंटी थाउजेंड हमारा खर्चा है कंप्यूटर का पूरा का पूरा एक साल का, और एक साल में थ्री सिक्स फाइव जीरो आवर्स चलता है कंप्यूटर। सर ये कैसा है आपको? अरे यार रोज़ दस घंटा चलाएंगे तो तीन सौ पैंसठ दिन में इतना आवर्स चलेगा कंप्यूटर, थ्री सिक्स फाइव जीरो। अब हमें कंप्यूटर भाड़े पे देना है तो सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ को न्यूमरेटर में रखो, डिवाइड बाय थ्री सिक्स फाइव जीरो। जब आप डिवाइड करो तो रेट आएगा, इसका रेट आएगा, डिवाइड कर लो सेवेंटी थ्री थाउजेंड, चेक कर लो seventy three thousand divide by three six five zero, बेटा बीस रुपया आ रहा है, बीस रुपया, बीस रुपया पर आवर, बीस रुपया पर आवर का मतलब होता है साइबर कैफे में अगर आपको आना है इंटरनेट एक्सेस करने के लिए तो आप एक घंटे कितना देने का बेटा, एक घंटे का आप हमको बीस रुपये देना, एक घंटे का केवल कितना हमको देना, बीस रुपया, एक घंटे का बीस रुपया। अब ज़रा स्टोरी समझना, दो कस्टमर थे, एक ए था और एक बी था। ए साइबर कैफे में तीन घंटा बैठा था, बी तो भाई साहब छः घंटा बैठा था, ठीक है। तो उस हिसाब से चार्जेस कितना लोगे? ये भाई साहब तीन घंटा बैठा था, एक घंटे का रेट क्या है, बीस रुपया, तो बीस से इंटू करो, थ्री टू जा सिक्स, तो इसका मतलब हम इनसे साठ रुपया लेंगे। लेकिन बी से भी क्या साठ रुपये लोगे? नहीं, उसने ज़्यादा आवर्स बैठा, ज़्यादा उसका टाइम यूज़ किया उसने कंप्यूटर का, तो उससे ज़्यादा पैसा लेंगे। तो बेटा सिक्स आवर्स बैठे हो, यस सर, इंटू ट्वेंटी, एक घंटे का चार्जर सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, इससे अपन एक सौ बीस रुपये लेंगे। बोलो समझा? तो मैंने ये बता रहा है जो, जो ये जो टमाटर जब बेच रहे हैं उनका एक्टिविटी कुछ और है, कंप्यूटर वाले का एक्टिविटी कुछ और है। आगे बढ़ते हैं, अब ज़रा कंपनी में चलते हैं। सुने, कंपनी में एक कंपनी है, here come the company, wow what a company. तो ये कंपनी है, पोल्यूशन फैला रहे हैं, धुआं छोड़ रहे हैं, ठीक है, यस सर। तो ये जो कंपनी है प्रोडक्शन वगैरह कर रहे हैं, हाँ, आ, क्या बना रहे सर? केमिकल बना रहे हैं, जो भोपाल में लीक हुआ था, Bhopal gas tragedy, Union Carbide company है, केमिकल बनाती है। अब केमिकल बनाने के लिए इनको इलेक्ट्रिसिटी लगता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिसिटी तो यूज़ होता है ना बेटा, यस सर। तो ये जो इलेक्ट्रिसिटी का हम लोग केवल मेजर कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी, तो बेटा पूरा साल भर में इलेक्ट्रिसिटी इनको आता है पचास हज़ार आता है, ठीक है, यस सर। प्रोडक्ट बनाने में इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होता है। अब पूरा साल भर में जो इलेक्ट्रिसिटी है गैस लेबर आवर्स के बेस पे, क्योंकि जितना ज़्यादा लेबर आवर्स लेबर काम करेंगे उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी बिल आएगा, क्योंकि लेबर लोग अंधेरे में तो काम नहीं करेंगे।
जितना ज़्यादा लेबर आवर्स होगा उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी लगेगा। तो पकड़ चलो पूरा साल भर में 2500 लेबर आवर्स, सुन रहे हो बेटा, लेबर आवर्स है, लेबर ने इतना घंटा काम किया 2500 घंटा, और पूरा साल का लाइट बिल है 50,000। तो क्या करेंगे, हमें इलेक्ट्रिसिटी कैसा वसूल करेंगे, activity based costing बोलता है, एक्टिविटी के हिसाब से वसूल करो। 50,000 रुपीज़ को न्यूमरेटर में रखो, कितना बार बोला, बोल बोल के मैं थक गया, रुपीज़ को न्यूमरेटर में रखो, divide by your driver. Sir driver किसको बोले आपने, बताता हूँ, थोड़ा सब्र करो। 50,000 को 2,500 से डिवाइड करो, आपको जो रेट आएगा इसको क्या बोलोगे, ट्वेंटी, ट्वेंटी आता है ना, ट्वेंटी बरोबर, एक बार चेक कर लो, 50,000 डिवाइड बाय 2,500 बरोबर, इसको बोलोगे twenty per hour, twenty per hour rate है, मतलब twenty per labour hour, per labour hour, फिर से लिख दो अच्छे से, twenty per labour hours rate है। इसका मतलब सोचो, सोचो ये जो कंपनी है दो प्रोडक्ट बना रही, एक बनाते हैं प्रोडक्ट, मैं बीच में आ रहा हूँ, रुको थोड़ा ऊपर लेता हूँ, हाँ अभी दिखता रहेगा। सोचो एक कंपनी दो प्रोडक्ट बनाती है, एक चलो नीचे लिखता हूँ, चलेगा ना बेटा, यस सर दौड़ेगा, मैं नीचे लिख रहा हूँ इसका एग्जाम्पल ताकि आपको और अच्छे समझे। क्या बनाते हैं सर जी, ये लोग दो प्रोडक्ट बनाते हैं, एक बनाते हैं प्रोडक्ट एक्स बनाते हैं, प्रोडक्ट एक्स, और दूसरा बनाते हैं प्रोडक्ट वाई। एक प्रोडक्ट एक्स बनाते हैं, दूसरा प्रोडक्ट वाई बनाते हैं। प्रोडक्ट एक्स बनाने में इनको 10 घंटा लगता है, प्रोडक्ट वाई को बनाने को 30 आवर्स लगता है। तो चार्जेस कितना लेंगे, इलेक्ट्रिसिटी का बात करो, ओनली इलेक्ट्रिसिटी का। देयरफॉर जो इलेक्ट्रिसिटी कैसे शेयर करेंगे ये लोग, इलेक्ट्रिसिटी पूरा 50,000 एक्स से नहीं लूँगा, पूरा 50,000 वाई से लूँगा, इक्वली भी नहीं लूँगा। भाई साहब जो जितना यूज़ करेगा उससे उतना पैसा लूँगा। इलेक्ट्रिसिटी का रेट है 20 पर लेबर आवर, ये लेबर आवर्स है, 10 घंटा लगा, यहाँ 30 घंटा लगा। तो बेटा हेलो, हाँ सर, एक्स को बनाने को 10 घंटा लगा तो 10 घंटा लगा, एक घंटे का रेट है इलेक्ट्रिसिटी का 20 पर लेबर आवर, तो इसको 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन इंटू टेन इंटू ट्वेंटी, तो ये 2 लिख दो, दो जीरो, मतलब 200 रुपये इलेक्ट्रिसिटी लिया जाएगा प्रोडक्ट एक्स में। वाई में कितना लिया जाएगा, वाई को बनाने को 30 घंटा लगता है, यस सर 30 घंटा लगता है, और आवरली रेट क्या है, 20 पर आवर है, तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पर 600 रुपये लिया जाएगा। बोलो समझा, जैसा जो ज़्यादा एक्टिविटी करता है उससे ज़्यादा वैसे पैसा लेते हैं। ओके, ये जो मैं अभी एग्जांपल दे, यही लॉजिक activity based costing में यूज़ किया जाता है। सुन रहे हो, activity based costing में यही लॉजिक यूज़ किया जाता है। बट सर इस, इस रुपीज़ को क्या नाम देंगे, इस रुपीज़ को, इस रुपीज़ को, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा कॉस्ट पुल, कॉस्ट पुल, कॉस्ट पुल का मतलब होता है जिस जहाँ पर खर्चा होता है। बेटा ये खर्चा है ना, ये खर्चा को हमें कस्टमर से वसूल करना है तो इसको हम लोग कॉस्ट बोलते हैं। कॉस्ट वैसा भी रुपीस को कॉस्ट ही बोलते हैं ना, कॉस्ट, ये कॉस्ट को पुल करना है, कॉस्ट पुल खर्चा है। तो सर इसको 100 किलो, 3650 our, 2500 labour, और इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे कॉस्ट ड्राइवर बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा? कॉस्ट ड्राइवर। और ऊपर तो CA Brijesh Singh हो तो मैं ही हूँ, उसको छोड़ो, सब्सक्राइब कर लेना। तो कॉस्ट पुल क्या होता है? ये जो तुम रुपीस में खर्चा होता है ना तुम्हारा, जो तुम कस्टमर से वसूल करने वाले हो, कॉस्ट पुल बोलेंगे। ये कॉस्ट ड्राइवर बोलेंगे, ड्राइवर, ठीक है, कॉस्ट ड्राइवर। और ये क्या है सर, ये जो चालीस रुपये बीस रुपये पर आवर निकाले, इसको बोलेंगे cost driver, cost driver rate, cost driver rate. तो एक है पुल और एक है ड्राइवर। दिखा है कॉस्ट तो लिखा ही है, कॉस्ट पुल कॉस्ट ड्राइवर। उस कॉस्ट का ड्राइवर क्या है? ड्राइवर। बेटा बिना ड्राइवर गाड़ी नहीं चलता तो ड्राइवर ढूंढना है उसका। सर हमें ढूंढना पड़ेगा? नहीं बेटा, मैं देता हूँ ना, एग्जाम में देते हैं, क्वेश्चन में देते हैं वो लोग। कॉस्ट पुल, सर आप इसको कैसे याद रखते हो? बेटा पुल को ड्राइवर से डिवाइड करने का तो कॉस्ट ड्राइवर रेट मिलता है। अम, जैसे PDF होता है ना, PDF, तो पी और डी याद रखो, एफ भूल जाओ, पी डी, ये दोनों कर लोगे अच्छे से तो CA फाइनल में पहुंचोगे। तो पुल और ड्राइवर, पी डी याद रखो, पुल को ड्राइवर से डिवाइड करो तो कॉस्ट ड्राइवर रेट मिलेगा। तो ये कॉस्ट पुल, ये ड्राइवर और ये तीनों लॉजिक याद रहेगा। जो तुम खर्चा करते हो वो कॉस्ट पुल है, उसका कुछ तो एक मेजरमेंट होगा। हाँ, उसको क्या लॉजिक से हम लोग उसको डिवाइड करेंगे, कॉस्ट और ड्राइवर, और पुल को ड्राइवर से डिवाइड करना तो कॉस्ट ड्राइवर रेट मिलेगा, वो उसको पर केजी पर आवर जो आप नाम देंगे। फिर जो भी आप प्रोडक्ट आप बनाएंगे जिसके अंदर जितना, जैसे ये प्रोडक्ट बनाने में 10 घंटा लगा तो उस हिसाब से वहाँ चार्जेस बर्दाश्त करेगा, किसी में ज़्यादा लगा तो ज़्यादा खर्चा बर्दाश्त करेगा। चलो मैं आपको प्रॉब्लम की तरफ लेके चलता हूँ, उसके पहले थ्योरी क्या ध्यान देना। देखो वापस बता रहा हूँ, जो खर्चे होते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट तो सीधा सीधा प्रोडक्ट में ऐड हो जाएगा, जो इनडायरेक्ट होते हैं उसमें दो तरीके से करते हैं, ट्रेडिशनल और एक्टिविटी। हम एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, दोनों तरीके सॉल्व करेंगे। ट्रेडिशनल में मशीन आवरली बेस पे वसूल करते हैं, एक्टिविटी बेस में based on cost driver, driver के बेस पे वसूल कर रहे हैं। पीडी याद रखो, पी फॉर कॉस्ट पुल और एक कॉस्ट ड्राइवर था, ठीक है। चलो थोड़ा थोड़ा थ्योरी क्या याद रखूँ सर, मैं बुक का नहीं बात कर रहा हूँ, बुक के से एकदम थोड़ा नॉलेज के लिए स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए ना बेटा।
बेटा activity based costing word मिला, yes sir, activity based costing ABC जिसको बोलते हैं, assign manufacturing overhead cost to the product in a more logical manner. यहाँ कुछ लॉजिकल होता है, लॉजिक होता है, कुछ ना कुछ लॉजिक होता है उसका उसके साथ। जैसा आप साइबर कैफे में जाओगे तो वो लोग आवरली बेस से बात करेंगे, आप दूध लेने जाओगे तो लीटर में बात करेंगे, आप गोल्ड लेने जाओगे तो वो लोग दस ग्राम का बात करेंगे, आप सीमेंट लेने जाओगे तो टन में बात करेंगे वो लोग। हर चीज़ का अलग अलग मेजरमेंट होता है, कुछ लॉजिक होता है। आप मूवी देखने जाते हो तो तीन घंटे का एक मूवी का आप पैसा देते हो, पूरा सिनेमा नहीं खरीद लिया आपने, कुछ ना कुछ लॉजिक होता है। तो in logical manner than the traditional approach of similar allocation of cost on the basis of machine hour, labour hour basis पे जो करते थे, हम वो नहीं करते। यहाँ पर जूना घिसा पीटा तरीका नहीं फॉलो करते, यहाँ पे मॉडर्न तरीका हम लोग फॉलो करते हैं। Okay, ABC activity based costing, first assign cost to the activity that are the real cost of the overhead. It then assign the cost of those activity only to the product that are actually demanding the activity. Sir English में था, कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ, थोड़ा सब्र करो ना। सर फॉर्मूला क्या ध्यान देने का, activity based cost per unit निकालने, पीयू मतलब per unit, activity based cost per unit निकालने के लिए फॉर्मूला क्या यूज करना, टोटल एक्टिविटी कॉस्ट जो रुपीस में रहता है, ये रुपीस में रहता है, सुन रहे हैं ना, रुपीस में रहता है, divide by total number of the units of the activity. जैसे नीचे आ जाओ ना फटाफट, एक्टिविटी कॉस्ट देखो यहाँ पे, activity cost, activity cost PD बोला था ना सर ने, भूल जाते हो यार बाबा, पी डी, PDF मत बोल देना, बस PDF का लॉजिक याद रखो, पी डी बरोबर दिखाई दे रहा है, यस सर। तो पुल और ड्राइवर, तो पुल क्या है, जैसा परचेज डिपार्टमेंट, जो परचेज डिपार्टमेंट होते हैं वो परचेज करने का काम करेंगे तो उनका खर्चा आता है ना, उनका खर्चा कैसे शेयर करना चाहिए प्रोडक्ट के अंदर, तो बोलता है based on the number of purchase order. ये आपको देंगे, टेंशन मत लो, एग्जाम में दिया रहेगा, गिवन इन द क्वेश्चन, ठीक है, given in the question, problem में दिया रहेगा, चिंता मत करो। परचेज डिपार्टमेंट का परचेस ऑर्डर से, अ, लिंक है उसका, मटेरियल हैंडलिंग, जो मटेरियल हमारे पास आता है उसको प्रॉपर टेक केयर करना है तो उसका भी खर्चा है, तो उसको कैसा, उसका ड्राइवर क्या रहेगा, the number of material requisition, setup, जैसा एक, अ, मशीन का सेटअप होता है ना, सेटअप एक जॉब निकालने के बाद जब दूसरा जॉब लगा तो सेटिंग अप करना पड़ता है, सेटिंग अप में खर्चा होता है, तो सेटअप का जो खर्चा रहेगा वो कैसा बांटेंगे, the number of machine setup require, कितना सेटअप किया मशीन ने। इंस्पेक्शन, प्रोडक्ट बनने के बाद उसको इंस्पेक्शन किया जाता है तो देखा जाता है कितना साल भर में इंस्पेक्शन हुआ, नंबर ऑफ इंस्पेक्शन कितना हुआ। Machine cost, number of machine hours, machine hour के मशीन कॉस्ट, मशीन आवर उसका ड्राइवर है। असेंबलिंग नहीं कि जो पार्ट्स अलग-अलग बनाते हैं उसको असेंबल करते हैं तो उसका ड्राइवर रहेगा। नंबर ऑफ पार्ट्स, जितने ज़्यादा पार्ट्स रहेंगे उतना ज़्यादा खर्चा आएगा। सुपरविजन, डायरेक्ट लेबर आवर्स, ये चिंता मत करो, ये मैचिंग मैचिंग लॉजिक रहता है। जैसा अपन याद करो टेंथ में कैसे इंग्लिश पास हो गए, मैचिंग करके ना पैराग्राफ आता था, समझ में नहीं आता था तो अपन मैचिंग करते थे। सेम वहाँ पर भी यही है, मैचिंग मैचिंग करना है, ठीक है, एकदम इजी, चिंता मत करो। बाकी कुछ याद करना है सर? नहीं, मैं जितना आपको बोला उतना याद रखो। Activity based cost per unit कैसे निकालना है बेटा? Total activity cost divide by total number unit for the activity. चिंता मत करो, मैं समझाऊंगा, बेस्ट समझाऊंगा। चलो अभी हम लोग बेटा चलते हैं प्रॉब्लम की तरफ। तो अभी जो बेटा प्रॉब्लम करने जा रहा हूँ, very very important question from the CA Inter study material, question number 1 ही रहेगा स्टडी मटेरियल में। चलो पढ़ते हैं, ध्यान देना। ABC limited is a multi product company, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग तीन प्रोडक्ट, तीन प्रोडक्ट कंपनी बनाती है ABC। The budgeted cost and production for the year दिया हुआ है, ABC तीन प्रोडक्ट है, याद ध्यान देना बेटा, ये तीन प्रोडक्ट बनाती कंपनी, एनीबडी कैन नहीं, ABC तीन प्रोडक्ट बनाती कंपनी। तो प्रोडक्ट क्वांटिटी 4000, 3000, 1600, ठीक है। Quantity, quantity resource per unit, मतलब वो चीज़ को पर यूनिट, ये वर्ड पढ़ना चुन चुन के, इंग्लिश वर्ड पकड़ में आना चाहिए। पर यूनिट, एक यूनिट को बनाने के लिए, एक यूनिट को बनाने के लिए, एक यूनिट को बनाने के लिए, ए का एक यूनिट बनाने के लिए 4 केजी का डायरेक्ट मटेरियल लगता है। एक यूनिट बी का बनाने के लिए 6 केजी डायरेक्ट मटेरियल बी में लगता है। एक यूनिट सी का बनाना है ना तो 3 किलो डायरेक्ट मटेरियल लगता है। इतना समझा। नेक्स्ट, एक यूनिट बनाने के लिए 30 मिनट्स लगता है डायरेक्ट लेबर को, एक यूनिट बनाने के लिए 45 मिनट लगता है, सी का बनाने के लिए 60 मिनट लगता है। The budgeted direct labour rate is 10 per hour, एक घंटे का रेट है 10 रुपये पर आवर, ठीक है, एक घंटे का 10 रुपये दिया जाएगा वर्कर लोग को। बजटेड मटेरियल 2 रुपया पर केजी रेट दिया हुआ है बेटा, समझे क्या, 10 रुपया पर आवर, 2 रुपया पर केजी मटेरियल का भाव और लेबर का रेट है। प्रोडक्शन ओवरहेड, ये देखो प्रोडक्शन ओवरहेड कितना दिया है बेटा, प्रोडक्शन ओवरहेड दिखाई दे रहा है, ब्लू सेंटर मारो 99,450 दिखाई दे रहा है। ये टोटल इससे मैच होगा, देखो इससे मैच होगा, ये इससे मैच होगा, दिखाई दे रहा है, इससे मैच होगा। प्लस करके चेक कर लो, 29,100 प्लस 31,200 प्लस 39,150, अरे मैच हुआ ना 99,450, यस सर, इससे मैच होगा, तीनों प्लस करोगे तो वही आएगा, ठीक है सर समझा, हटा देता हूँ। तो टोटल ओवरहेड है, प्रोडक्शन ओवरहेड मतलब फैक्ट्री का खर्चा 99,450 and were absorb to the product using directly. देखो देखो बेटा, ट्रेडिशनल तरीका क्या फॉलो कर रहे हैं लोग, एब्जॉर्ब मतलब वसूली करेंगे। कैसा वसूली करेंगे? Based on direct labour base पे वसूल करेंगे। समझ में आ रहा है? ट्रेडिशनल तरीका हम लोग लेबर बेसिस पे वसूल करते थे, जितना ज़्यादा लेबर काम करेंगे उतना ज़्यादा वसूल करेंगे, जितना लेबर कम काम करेगा उतना कम वसूल करेंगे।
ये है एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, जो ट्रेडिशनल को एब्जॉर्प्शन बोलते हैं, हम कैसा वसूल करेंगे प्रोडक्ट में। लेकिन अभी बोलता है रुक जाओ, अभी हम लोग फॉलो करेंगे एबीसी बेस्ड कॉस्टिंग फॉलो करेंगे, एबीसी बेस्ड कॉस्टिंग। तो दोनों सॉल्व करना है, ट्रेडिशनल भी सॉल्व करना है, एबीसी भी सॉल्व करना है। नीचे आ जाओ, पॉइंट नंबर वन, बजटेड ओवरहेड दिया है, उसी को बाइफिकेशन दिया। ये एनालिसिस क्यों दिया है मालूम है ना? ये एनालिसिस बेटा हमें ट्रेडिशनल को सॉल्व करने के लिए दिया है, इसके वजह से दिया है। ट्रेडिशनल के लिए एनएल अलग अलग चाहिए बाइफिकेशन। कॉस्ट ड्राइवर याद करो, पीईडी, पीईडी बोला था ना, तो ये, ये क्या है, कॉस्ट पुल है, कॉस्ट पुल, और इसका कॉस्ट ड्राइवर, समझ में आ रहा है, matching matching, yes sir yes sir, cost driver. तो बोलता है मटेरियल हैंडलिंग में उसका ड्राइवर रहेगा, वेट, वेट लेना, वेट स्टोरेज में बैच के हिसाब से वसूल करना, बैच समझते हैं ना बेटा, नहीं समझे तो मैं बताता हूँ। जैसे हम लोग क्लास पढ़ाते हैं तो एक बैच होता है, जैसा हमारा टीवाई का छः बैच है, तो बेटा छः बैच के लिए हमें छः टीचर चाहिए, वो कुछ चीज़ बैच के हिसाब से होता है, उसमें एक बच्चा है, दो बच्चे है, तीन बच्चे है, उससे कुछ फर्क नहीं गिरता है। अगर हमें छः बैच है और, और एक अब ये बैच फुल हो गया, इसके बावजूद दस बच्चे आ गए एक्स्ट्रा, अब हमें सातवां बैच चालू करना पड़ेगा, इसके लिए हमारा खर्चा बढ़ जाएगा। बेटा कुछ, कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जो बैच लेवल होते हैं, बैच एक्टिविटी, कुछ एक्टिविटी ऐसे होते हैं जो बैच के बेस पे होते हैं। ओके, बैच बढ़ेगा तो खर्चा बढ़ेगा, बैच कम होएगा तो खर्चा भी कम होएगा। तो जो स्टोरेज कॉस्ट है ना बैच के हिसाब से है। इलेक्ट्रिसिटी किसके हिसाब से, तो नंबर ऑफ मशीन ऑपरेटर के हिसाब से, नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन के हिसाब से। ना नीचे आ जाओ, कुछ और डेटा दिया हुआ है, बोलता है तीनों प्रोडक्ट है A B C, yes sir, for completion of the product batch of the material. बेटा देखो ए दस बैच है, बी पाँच बैच, सी पंद्रह बैच, ठीक है। पर यूनिट प्रोडक्शन, एक बात और ध्यान देना, पर यूनिट प्रोडक्शन, एक यूनिट बनाने में machine operate, number of machine operator, A को बनाने के लिए छह ऑपरेटर लगता है, बी को बनाने के लिए तीन ऑपरेटर लगता है। अरे पर यूनिट का मतलब एक यूनिट बनाने के लिए छह ऑपरेटर, इनका एक यूनिट बनाने के लिए तीन ऑपरेटर, इनका एक यूनिट बनाने के लिए दो ऑपरेटर, बस हो गया। अब आपको तीन सवाल का जवाब देना है। पहला सवाल, prepare a statement for the management showing the unit cost and total cost of the each product using absorption. ये भगवान कौन सा फॉलो करना है, बोलता है पहला आप एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड सॉल्व करो, ठीक है, और दूसरा आपको पर यूनिट कॉस्ट बताना है। यूनिट कॉस्ट का मतलब होता है एक यूनिट का प्राइस क्या रहेगा, दूसरा टोटल कॉस्ट भी बताना है फॉर द ईच प्रोडक्ट, ठीक है। कौन सा तरीके से, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग से। दूसरा बोलता है उम्मीद मत छोड़ो, फिर से इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करो।
Showing the product cost, each product, product cost बताना है ईच प्रोडक्ट का यूजिंग कौन सा मेथड से बेटा, अभी आपको फॉलो करना है एबीसी अप्रोच फॉलो करना है। बाद में ये बताना दोनों मेथड में डिफरेंस क्यों है, इतना तेरे मेरे बीच में डिफरेंस क्यों है। स्टार्ट करें, यस सर। तो पहला हम लोग सॉल्व करेंगे बेटा ट्रेडिशनल सॉल्व करेंगे। कौन सा सॉल्व करेंगे सर जी? ट्रेडिशनल। तो ध्यान देना ट्रेडिशनल बेटा, जो ट्रेडिशनल करेंगे नंबर वन, ये लोग ने वन टू लिखा तो हम भी वन टू लिखेंगे, ठीक है सर। तो पहला हम लोग लिखेंगे नंबर वन, कौन सा मेथड सॉल्व करने जा रहे हैं बेटा? ट्रेडिशनल। ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल कौन सा? Absorption costing. Traditional absorption costing follow करना है पहले हमें, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। अभी एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग जो ट्रेडिशनल है उसमें तीन प्रोडक्ट है, ए, बी और सी, ठीक है। अब मेरे को ये बताओ क्वांटिटी, क्वांटिटी जो है ना यूनिट्स में रहता है, यूनिट्स में। चलो क्वेश्चन में दिखा देता हूँ, ए ने कितना यूनिट्स बनाया है, देखो इधर ऊपर चार हज़ार, तीन हज़ार, सोलह सौ मिला, ऊपर वाला छापना है। तो ए ने बनाया है चार हज़ार यूनिट्स, बी ने बनाया है तीन हज़ार यूनिट्स और सी ने कितना बनाया बेटा? सोलह सौ यूनिट्स, यूनिट्स है बेटा। एक वर्ड बताऊं, इंपॉर्टेंट वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड बताऊं। ये देखो जो ब्लू सेंटर हमारा, ये लोग जो ट्रेडिशनल एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग कैसे वसूल करते थे? लेबर आवर्स, लेबर आवर मिला, labour hour, labour hour, labour hour, yes sir, direct labour hour. तो लेबर आवर्स पता लगाना पड़ेगा पूरा कितना लगता है, यस सर। तो मेरे को बताओ डायरेक्ट लेबर एक यूनिट को बनाने को तीस मिनट लगता है, यस सर। तो डायरेक्ट लेबर, डीएल मतलब direct labour, direct labour minutes में, मिनट्स में। तो एक यूनिट बनाने को इनको चार कितना मिनट लगता है? तीस मिनट लगता है। दिखा दूं फिर से, एक यूनिट बनाने को इनको तीस मिनट, पैंतालीस, साठ, तीस, पैंतालीस और साठ मिला। मिला कहाँ से लिखा, मैं फिर से बोलता हूँ, ए को, ए का एक यूनिट बनाने को तीस मिनट लगता है, बी का एक यूनिट बनाने को पैंतालीस मिनट लगता है, सी का एक यूनिट बनाने को साठ मिनट लगता है। तो यार हमें एक दो यूनिट थोड़ी ना बनाए, हम तो चार हज़ार, तीन हज़ार, सोलह सौ बनाए। अब इसको इंटू करने का तो डेंजर डेंजर आंसर आएगा। चलो इंटू करो, चार हज़ार इंटू, सुनो बेटा, चार हज़ार इंटू तीन के तो कितने, एक लाख बीस हज़ार आया ना, एक लाख बीस हज़ार मिनट है बेटा, मिनट से इंटू के तो मिनट में आएगा ना, उस मिनट को आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड करो, डिवाइड बाय सिक्सटी, आंसर आता है दो हज़ार। बोलो समझा, इसका मतलब डायरेक्ट लेबर आवर्स, आवर्स समझा कैसा है, फिर से बोलो ना सर, चार हज़ार इंटू तीस किया तो एक लाख बीस हज़ार मिनट आया, मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड करो तो आंसर आता है दो हज़ार। तभी भी लिख देता हूँ, कुछ लोग भड़क जाते हैं यार कहाँ से आया आपको ये, हमको तो आज तक समझा नहीं। एक लाख बीस हज़ार आया था ना बेटा, एक लाख बीस हज़ार डिवाइड बाय सिक्सटी करना है। अब कुछ लोग बोलेंगे तुमने सिक्सटी कहाँ से लाया बेटा, मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड करेगा ना, एक घंटे में सिक्सटी मिनट होते हैं। यस सर, समझा समझा सर, शाबाश, समझा तो बहुत अच्छी बात है। चलो दूसरे का बताओ, तीन हज़ार इंटू पैंतालीस करो तो कितना है बेटा, एक one lakh thirty five thousand, one lakh thirty five thousand divide by sixty करो, आंसर आता है टू टू आंसर आता है कितना आता है बेटा, डायरेक्ट लिख रहा हूँ अभी यहाँ 2250 आवर्स, ये आवर्स है, सुन रहे हो ना, आवर्स है, 2250 आवर्स। चलो सी का करते हैं, 1600 यूनिट बना, एक यूनिट बनाने को 60 मिनट लगता है, तो 96,000 मिनट डिवाइड बाय 60 करो तो आंसर आता है 1600 आवर्स। सब प्लस कर लो, आवर्स मिलेगा तुमको। ए वाला जो प्रोडक्ट बनाया उसमें 2000 आवर्स लगा, बी वाले में 2250, सी वाले में 1600, प्ल-, पूरा प्लस करो 5850 आवर्स। मैं बीच में तो नहीं आ रहा हूँ ना, ऊपर लेता हूँ। इसका मतलब इतना समझा बेटा आपको, इतना समझा, five eight five, five eight five zero hours लगा है पूरा मिला के। तो देयरफॉर ट्रेडिशनल एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग क्या बोलता है, overhead rate, overhead rate per labour hour, per direct labour hours कैसे निकालेंगे sir? Overhead rate per direct labour hours कैसे निकालेंगे? हमारा न्यूमरेटर कितना था, न्यूमरेटर ये रहा न्यूमरेटर रुपीस में, देखो ब्लू से अंडर हमारा 99,450, यस सर 99,000, 99,450 हमारा खर्चा है, इनडायरेक्ट खर्चा रे, डिवाइड बाय आवर्स। हम लोग ना लेबर आवर बेसिस पे सॉल्व करेंगे। 5850 आवर्स है, 5850 आवर्स है, समझ में आ रहा है? यस सर समझ में आ रहा है। तो डिवाइड करो, आपको आंसर आएगा 99,450 डिवाइड बाय 5850, आंसर आता है 17 रुपया पर आवर, 17 रुपया पर आवर। मतलब, मतलब बोलने का मतलब क्या, अगर हम लोग ट्रेडिशनल तरीका फॉलो करेंगे तो हम लोग एक घंटे का 17 रुपया लेंगे, एक घंटे का 17 रुपया पर लेबर आवर। पर लेबर आवर मतलब जितना लेबर काम करेगा एक घंटे का 17 रुपया दे देना, 17 रुपये पर लेबर आवर। रुको, क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोले थे आप, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग फॉलो करो, और एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग क्या बोला था, ब्लू से अंडरलाइन मारो, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग बोलता है डायरेक्ट लेबर आवर बेसिस पे वसूल करो, ठीक है, वो कर लिया। लेकिन सुनो ना, पर यूनिट का कॉस्ट, टोटल कॉस्ट निकालना है ना, तो अभी हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 1। स्टेटमेंट शोइंग क्या लिखेंगे सर, स्टेटमेंट शोइंग सर क्या showing, statement showing unit cost, एक यूनिट का भाव निकालेंगे abc का, एंड टोटल कॉस्ट भी निकालेंगे, and total cost, total cost of each product, हर एक प्रोडक्ट का निकालेंगे। यस सर निकालो। तो तीन प्रोडक्ट है बेटा, कॉलम बना लेते हैं, कॉलम बना लेते हैं। एक है प्रोडक्ट ए, एक है प्रोडक्ट ए, दूसरा है प्रोडक्ट बी और तीसरा है प्रोडक्ट सी। तीन प्रोडक्ट कंपनी बना रही है। यस सर, ये रहा तीन प्रोडक्ट के लिए तीन कॉलम बना लिया हमने।
तीन प्रोडक्ट का नाम सर ए बी सी, तीन प्रोडक्ट बना रहे ए बी सी। अच्छा, तीनों प्रोडक्ट बनाने में, चलो ऊपर क्वेश्चन में दिखाता हूँ, तीनों प्रोडक्ट बनाने में मटेरियल लेबर लगता है ना? यस सर। अभी पहला पर यूनिट का बात कर रहे हैं, एक यूनिट को बनाने में मटेरियल कितना लगता है। चलो डायरेक्ट मटेरियल, सबसे पहला आइटम लिखेंगे direct material, direct material cost sheet पढ़े ही और डायरेक्ट मटेरियल। अब मेरे को ये बताओ, ब्रैकेट में दिखाऊंगा वर्किंग में आपको, हाँ ब्रैकेट में दिखाऊंगा बेटा, सुनो बेटा, हेलो, डायरेक्ट मटेरियल एक यूनिट को बनाने पर, पर रे पर, पर मतलब एक यूनिट, एक यूनिट बनाने के लिए चार किलो मटेरियल लगता है। और मटेरियल का भाव किधर, मेरे को बॉक्स के नीचे लिखा था दो रुपये किलो, दो रुपये किलो, दो रुपये किलो। तो एक यूनिट को बनाने में चार किलो का मटेरियल लगता है। एक यूनिट को बनाने के लिए चार किलो लगता है, चार के जी, चार अचार नहीं, चार के जी इंटू किलो का भाव है दो रुपया, तो फोर टू एट मतलब आठ रुपये का मटेरियल लग जाएगा ए में, समझा करो। ऐसी बी में कितना किलो लगता है, छः के जी लगता है, किलो का भाव है दो रुपया, that is common for all, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, बी में बारह रुपये का मटेरियल लग जाएगा, अरे एक पीस को बनाने के लिए। ऐसी सी में कितना किलो लग जाता है बेटा, तीन के जी लग जाता है, इंटू किलो का भाव है दो रुपया, तो थ्री टू जा सिक्स, छः रुपया। इतना समझा। अरे के जी इंटू रुपीज़ करो ना, पर किलो का भाव। और क्या लगता है सर प्रोडक्ट बनाने में? डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर। अब मेरे को ये बताओ डायरेक्ट लेबर आते हैं, चलो जल्दी भाग के चलो बेटा। डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर तीस मिनट लगता है, जरा ध्यान देना, पर यूनिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, देखो ग्रीन से अंडर हमारा पर यूनिट, एक यूनिट को बनाने के लिए तीस मिनट, पैंतालीस मिनट, साठ मिनट लगता है। और लेबर का रेट है दस रुपये एक घंटे का, एक घंटे का आपको दस रुपये दिया जाएगा, एक घंटे का दस रुपये दिया जाएगा। मिला क्या? यस सर। तो चलो भाग के चलो लेबर। अब लेबर के बारे में क्या बोलता है, मैं आपको शॉर्टकट टेक्निक बताता हूँ साइड में, यही करूँ कॉमन सबके लिए, कॉमन करता हूँ, शॉर्टकट समझ जाएगा मेरे बच्चे लोग को। आवर्स, आवर्स और रुपया, आवर्स और रुपया, एक घंटे का दस रुपया क्या बीस रुपया? दस रुपया, याद करो ना, बताया ना, ना, देखो ना, एक घंटे का रेट, रेट देखो पहला बॉक्स के नीचे budgeted direct labour rate is दस रुपया, एक घंटे का आपको दस रुपया दिया जाएगा। सर जी एक घंटे का दस रुपया ना, ए को बनाने को कितना मिनट लगता है? थर्टी मिनट्स लगता है, थर्टी मिनट्स। और बेटा थर्टी मिनट्स को कैसा लिख सकते हैं जल्दी बताओ ना, थर्टी मिनट्स है, मिनट्स को तुम आवर्स में कन्वर्ट करो तो थर्टी मिनट्स को हम कैसे लिख सकते हैं? थर्टी मिनट्स को थर्टी यहीं लिख दूँ रेट से दे तो यह लिखता लिख के दिखा, थर्टी मिनट्स है ना, उसको आवर्स में लिखने के लिए थर्टी को सिक्सटी से डिवाइड करो तो इसको जीरो पॉइंट फाइव आवर्स भी बोल सकते हो भाई साहब। इसको सर जी फोर्टी फाइव को आवर्स में बात करो, आवर्स में तो फोर्टी फाइव डिवाइड बाय सिक्सटी करो तो आंसर आता है, अ, जीरो पॉइंट सेवन फाइव आवर्स। अरे समझा क्या कि केवल मेरे को समझ में आ रहा है? समझा तो कमेंट में बताए सर, मस्त समझा।
Zero point seven five. ऐसी सी को, अरे सिक्सटी मिनट मतलब सिक्सटी से डिवाइड करो तो एक घंटा ही आएगा कोइंसिडेंस। तो इसको बनाने को 0.5 आवर्स लगता है एक यूनिट को, इसको बनाने के लिए 0.75, इसको बनाने के लिए एक घंटा लगता है। तो 0.5, 0.75 और 1। ओके ओके ओके। तो यहाँ लिखेंगे आवर्स को आवर्स के नीचे लिखेंगे, यहाँ कॉमन लिख रहा हूँ, चलेगा ना। 0.5 0, दूसरे का 0.75 और तीसरे का 1। अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करो बेटा। ओ बेटा जी, किस्मत की हवा कभी नरम कभी गरम। अब करो इंटू करो, करो ना सर आप 0.5 point five into ten divide by one करो बेटा। एक घंटे का दस रुपया तो आधा घंटे कितना, ऑफकोर्स पाँच रुपया आएगा ना। क्रॉस मल्टीप्लाई चेक भी कर लो आप। तो 0.5 point five into ten divide by one करो तो आंसर आता है पाँच रुपये। जिसके सामने लिखो, नज़र के सामने, जिगर के पास पाँच रुपया। सो दूसरे करो 0.75 point seven five into ten divide by one करो, 0.75 point seven five into ten divide by one, answer आता है सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है क्या? और तीसरे का एक घंटे का दस रुपया, तो ये एक घंटे का दस ही रुपया आएगा ना, बरोबर। अरे बेटा एक घंटे का दस रुपया तो कॉमन एक घंटे का दस ही रुपया आएगा ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो दस ही रुपया आएगा, इधर दस आएगा, इधर सेवन पॉइंट फाइव आएगा। बोलो समझा लेबर का वर्किंग। रुको, डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर तो आइडेंटिफाइबल है, वो तो सीधा सीधा लेंगे, लेकिन हमारा कंसेप्ट है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। तो हम लोग कैसा वसूल करेंगे अभी? Production overhead, production production overhead, जिसको फैक्ट्री ओवरहेड बोलते हैं, प्रोडक्शन ओवरहेड, प्रोडक्शन ओवरहेड। अब हम कैसे वसूल करेंगे? बेस्ड ऑन लेबर आवर्स। मेरे को ये बताओ, ये देखो, ये देखो जो रेट से लिखा था मैंने, ए को बनाने में कितना घंटा लगता है? 0.5 आवर्स लगता है। बी को 0.75 आवर्स लगता है, सी को एक घंटा लगता है। रुको, सेम वही लॉजिक से कर सकते हैं, यहाँ पर भी कर सकते हो, ब्रैकेट में इधर पे भी कर सकते हो, कॉमन भी कर सकते हो। चलो मैं यहीं इसी के नीचे करके दिखाता हूँ बेटा। देखो आवर्स और रुपीस, जरा एक बार बताऊं प्रोडक्शन ओवरहेड का रेट क्या है बताओ। प्रोडक्शन ओवरहेड का पहला वर्किंग किया था ना हमने बेटा, production overhead labour hour base वसूल करना है, एक घंटे का सत्रह रुपये वसूल करना है, सत्रह रुपये पर आवर। तो आवर्स के नीचे वन लिखो, एक घंटे का सत्रह रुपये बरोबर। ऐसी सब मैं लिख देता हूँ, सब मैं लिख देता हूँ, आवर्स और रुपया, आवर्स और रुपया, एक घंटे का सत्रह रुपया, एक घंटे का सत्रह रुपया। क्या सब प्रोडक्ट बनाने में एक एक घंटा लगा? नहीं सर। ए को बनाने को 0.5 आवर्स लगा, इसको 0.75, इसको 1, वही उठा के छापो। इसको लगता है 0.5 आवर्स, आवर्स का आवर्स के नीचे लिखो। इसको लगता है 0.75, फाइव और इसको लगता है एक घंटा। अभी क्रॉस मल्टीप्लाई करो, अच्छे अच्छे आंसर आएंगे। यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इसका आंसर आए क्रॉस मल्टीप्लाई। यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लाई, तो पहले इसी का लिख देता हूँ, इसका आता है सत्रह, मतलब एक यूनिट के पीछे ओवरहेड कितना लगा है सत्रह रुपया। यहाँ ये सेकंड वाले का, बी वाले का zero point seven five into सत्रह, आंसर आता है ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव। लिखो डायरेक्टली ऊपर ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव। ये ऐसी वर्किंग है बेटा कि आंसर आया कैसे, पढ़ाना कैसे, समझ में आ रहा है, वर्किंग है। अब वर्किंग करने का एग्जाम है तो कॉपी कैसे, पॉइंट फाइव इंटू सेवनटीन, इसका आधा आएगा एट पॉइंट फाइव। और याद करो पहला सवाल क्या पूछे थे मालूम है, एक यूनिट को बनाने में कितना खर्चा लगता है, तो इसको बोलते हैं कॉस्ट पर यूनिट। क्या बोलते हैं बेटा, कॉस्ट पर यूनिट। तो कॉस्ट पर यूनिट बताओ कितना आया, एक, एक का ए बनाने के लिए फिनिश गुड है ना, ए बनाने के लिए मटेरियल आठ रुपये का लगता है, लेबर पाँच रुपये लगता है और प्रोडक्शन एट पॉइंट फाइव लगता है। तीनों प्लस करो, eight plus five plus eight point five, total आता है ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव। समझ में आ रहा है, बिंदु डालो। चलो बी को बनाने में एक पीस का खर्चा कितना है, बारह रुपया plus seven point five plus twelve point seven five, total आता है thirty two point two five, thirty two point two five. ऐसी सी का एक पीस बनाने में कंपनी का कितना खर्चा लगता है, six plus ten plus seventeen, total आता है थर्टी थ्री। बेटा एक पीस बनाने खर्चा याद करो question number one, question number one बेटा, prepare statement for the management showing the unit cost. एक यूनिट का भाव बताओ एंड रुको टोटल कॉस्ट भी बताओ, और ईच प्रोडक्ट का टोटल कॉस्ट कैसे निकलेगा बेटा, ए कितना बनाए थे चार हज़ार, बी तीन हज़ार, सी सोलह सौ, इसको यूनिट से इंटू करेंगे। अभी मैं थोड़ा वैल्यू से लिखता हूँ, ये तो इतना हो गया। हम लोग यूनिट्स कितना बनाए थे, number of units, number of units, ये क्वेश्चन का आंसर हो गया। सेकंड क्वेश्चन का आंसर के अंदर ए कितना बनाए थे, चार हज़ार यूनिट्स बनाए थे, बी कितना तीन हज़ार यूनिट्स बनाए थे, सी कितना बनाए थे सोलह सौ यूनिट बनाए थे। यूनिट्स इंटू पर यूनिट करोगे तो आपको टोटल कॉस्ट मिलेगा। टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट क्या मिलेगा सर जी, टोटल कॉस्ट। तो इंटू करो ना, इसको इससे इंटू करो, तो एक पीस के पीछे ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव, तो चार हज़ार पीस बनाने में एटी सिक्स थाउजेंड लग गया। एक पीस के पीछे थर्टी टू पॉइंट टू फाइव लगा, तो तीन हज़ार पीस बनाने में कितना लगा, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड सेवन फिफ्टी लगा। एक पीस बनाने में थर्टी थ्री रुपीज़, तो सोलह सौ पीस बनाने में फिफ्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड लग गया। बोलो समझा, ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है, कॉन्ग्रेचुलेशन। ये देखो पहला सवाल पूछे थे prepare statement for the management showing, उसके अंदर क्या क्या शो करना है, यूनिट कॉस्ट बता दिया, टोटल कॉस्ट बता दिया। फॉर ये दो सवाल पूछे थे, एक तो आप यूनिट कॉस्ट बताओ उसका, सुने, एक यूनिट कॉस्ट बताओ, दूसरा टोटल कॉस्ट बताओ ईच प्रोडक्ट का। अब इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे activity based costing के हिसाब से, ठीक है, और बाद में डिफरेंस पता लगाएंगे, दोनों में डिफरेंस होता है क्योंकि ये ज़्यादा एक्यूरेट होता है, abc ज़्यादा एक्यूरेट होता है, ठीक है।
अभी सेम प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे activity based costing के हिसाब से, ठीक है। एकदम इजी है, ध्यान देना। अगर activity based costing से करना है तो बेटा मटेरियल और लेबर का जो पर यूनिट निकाले थे वो सेम ही रहेगा। डिफरेंस किसमें रहेगा बेटा? ओवरहेड में डिफरेंस रहेगा। सुने, ओवरहेड में डिफरेंस रहेगा। तो ध्यान देना, ये जो ब्लू से मैंने अंडरलाइन मारा था कि प्रोडक्शन ओवरहेड टोटल 99,450 था, यस सर, और ये तीनों मिला के 99,450 होता है ना बेटा, ये तीनों मिला के 99,450 होता है। हमें इसका डिटेल मालूम है कि इसके अंदर मटेरियल हैंडलिंग कितना है, 29,100, स्टोरेज कॉस्ट 31,200, इलेक्ट्रिसिटी 39,150, ठीक है। अब ये है आपका, याद करो मैंने बताया था पी डी ना, पी डी एफ नहीं, एफ बाद में रहना ना, पी और डी, ये आपका कॉस्ट पुल है और आपका जो कॉस्ट ड्राइवर है वो आइडेंटिफाई करके दिया हुआ है क्वेश्चन में, कॉस्ट ड्राइवर आइडेंटिफाइड, आप टेंशन मत लो, एग्जाम में देंगे। तो बेटा जो मटेरियल हैंडलिंग है उसका क्या लेना है, वेट के हिसाब से चार्ज करना है। मटेरियल हैंडलिंग वेट के हिसाब से चार्ज करेंगे हम लोग, किसके हिसाब से sir? Weight. Storage cost batch के हिसाब से चार्ज करेंगे हम लोग, ओके। और इलेक्ट्रिसिटी मशीन ऑपरेशन के हिसाब से चार्ज करेंगे, ठीक है, ये वर्ड याद रहेगा। ओके सर, अब क्या करते हैं, तो पहले अभी वो टेबल बनाते हैं। अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देने जाए बेटा, जब क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देंगे हम लोग तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, एक्टिविटी। पहले वो लिस्ट बना लेते हैं कि एक्टिविटी क्या क्या है हमारा, cost pull, next cost driver, इसका क्या क्या लेंगे, कॉस्ट ड्राइवर, और बाद में जब डिवाइड करोगे तो कॉस्ट ड्राइवर रेट मिले, कॉस्ट ड्राइवर रेट, ठीक है, एकदम इजी है, चिंता मत करें, कॉस्ट ड्राइवर रेट। तो ये है आपका पी कॉस्ट पुल नहीं क्या जिसको बोलते हैं कॉस्ट पुल, और ये आपका कॉस्ट ड्राइवर। चलो तीन एक्टिविटीज है ना, यस सर, क्या क्या है, लाइन ड्रॉ कर लेते हैं पहले, एक सिस्टमेटिक जरा दिखाई दे। ओके बेटा, what are the activities, चलो ऊपर देखते हैं। सबसे पहले abc करना है तो पहले एक्टिविटी लिखना है। एक्टिविटी क्या क्या है, मटेरियल हैंडलिंग, स्टोरेज और इलेक्ट्रिसिटी। ओके, तो सबसे पहले लिखेंगे material handling, material handling, material handling. दूसरा कौन सा था, स्टोरेज, जो स्टोरेज है वो बैच के चार्ज करना, और तीसरा था मशीन का, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो कॉस्ट है ना, कॉस्ट पुल, कौन सा खर्चा है, मटेरियल कितना 29,100, वो पूरा लिख दो ऊपर से 29,100। स्टोरेज है कितना था देखो 31,200, स्टोरेज का 31,200 रुपीस में सब, और मशीन का खर्चा कितना है 39,150, 39,150। बोलो इतना समझा, क्वेश्चन में से लिखा। अब ड्राइवर भी क्वेश्चन में दिया हुआ है बेस दिया उसका कि मटेरियल हैंडलिंग में वेट सर्च करना है, पूरा प्रोडक्ट का वेट सर्च करना है, पूरा प्रोडक्ट का वेट, एक प्रोडक्ट का नहीं पूरा, ये खर्चा पूरा लिए हो ना तो वेट भी पूरा निकालने का। तो वेट के लिए तो सर यहाँ अपन पहले ब्रैकेट में लिख देते हैं, ये किसका बेस पे हम लेंगे, वेट के हिसाब से। पहले अपन वेट सर्च करेंगे, वेट ऑफ मटेरियल के बेस पे हम लोग लेंगे। तो पहले हम लोग पता लगाएंगे कि वेट ऑफ द मटेरियल क्या है, ठीक है ना, इसका अलग से वर्किंग करते हैं। Weight of the material, storage किसके हिसाब से लेंगे, बैच ऑफ द मटेरियल के हिसाब से लेंगे। कैसे बेटा, नंबर ऑफ बैच, कितने बैचेस है उसके हिसाब से लेंगे, नंबर ऑफ बैचेस, नंबर ऐसे ब्रैकेट में लिखा हूँ छोटा सा, आप लिख देना एग्जाम में। मशीन किसका बेस पे है, number of machine operation, number of machine operation, number of machine operation. अब ये थोड़ा आपको सर्च करना पड़ेगा, ठीक है ना, ये आपको सर्च करना पड़ेगा, एकदम इजी टेक्निक है, दिखाता हूँ कैसे सर्च करना है। तो इसके लिए अपन थोड़ा नीचे जाते हैं, यहाँ स्टार बना के सॉल्व कर रहा हूँ। पहला चीज first, weight of the direct material कैसे निकालेंगे, तीन प्रोडक्ट कंपनी बना रही है A B C, yes sir. तो थोड़ा अभी इसको मैं येलो से लिखता हूँ, ठीक है ना, वेट ऑफ द मटेरियल। तो बेटा पहला सर्च करेंगे हम लोग weight of the material, weight of direct material. Direct material का हम लोग पहला वेट पता लगाते हैं कि डायरेक्ट मटेरियल का वेट कितना है, ठीक है। ये बेटा तीन प्रोडक्ट है, ए बी और सी, बरोबर, और एक टोटल, ये उठा के ऊपर लिखेंगे, चिंता मत करो। अब बताओ मेरे को ये कितना पीस बनाया था, एकदम ऊपर ऊपर स्टार्टिंग में दिया था चार हज़ार, तीन हज़ार, सोलह सौ, इतना यूनिट्स बनाए थे, यस सर। तो क्वांटिटी, क्वांटिटी मतलब यूनिट्स, क्वांटिटी चार हज़ार, ए चार हज़ार बनाए थे, बी तीन हज़ार और सी कितना सोलह सौ बनाए थे। अब हमें वेट सर्च करने के लिए इसको केजी से इंटू करना पड़ेगा, डायरेक्ट मटेरियल का per unit KG, per unit KG. बेटा एक यूनिट बनाने के लिए कितना केजी मटेरियल लगता है, वेट, वेट केजी में चार, एक यूनिट बनाने के लिए देखो ग्रीन सेंटर हमारा पर यूनिट, एक यूनिट्स बनाने में चार केजी का मटेरियल लगता है, दिखाई दे रहा है। एक यूनिट बनाने के लिए चार केजी का मटेरियल लगता है, यस सर। तो इसको चार से इंटू करेंगे। ऐसी बी कितना लगता है, छः केजी लगता है, और सी कितना तीन केजी, इसको इंटू करने का, ठीक है। तो चार हज़ार इंटू चार करते तो इंटू फोर फोर दे सिक्सटीन, आंसर आएगा सिक्सटीन थाउजेंड, मतलब सोलह हज़ार क्या भाई साहब के जी है, के जी। तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ये एटीन थाउजेंड के जी है। और one thousand six hundred into three ये आता है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के जी।
इन तीनों को प्लस करो आपको टोटल वेट मिलेगा। तो 16,000 प्लस 18,000 प्लस 4,800 टोटल वेट आता है 38,800 केजी। अरे पूरा तीनों प्रोडक्ट बनाने का इतना केजी लगा है 38,800। यही है कॉस्ट पुल नहीं, कॉस्ट ड्राइवर। तो कॉस्ट ड्राइवर कितना निकाला सर ने अभी 38,800, समझा? 38,800 कैसे आया कॉस्ट ड्राइवर? जो केजी में, किसमें सर जी? केजी में, केजी में। क्लियर? तो केजी यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, अपन लास्ट का आंसर में लिखेंगे। क्लियर? तो वेट ऑफ द मटेरियल 38,800 समझा कैसे आया? चा ए वाला कंपनी ने ए 4000 बनाया, एक यूनिट के पीछे 4 किलो लगता है तो 16,000 केजी ए में लग गया। ऐसी बी में 18,000 केजी लग गया, सी में 4,800 केजी लग गया, तो टोटल इतना केजी लग गया। इसी आंसर को ऊपर लिखना है। चलो अभी स्टोरेज किसका बेस पे? Number of batches, number of batches. अच्छा ये बताओ, यहाँ ध्यान ध्यान देना, नंबर ऑफ बैचेस यहाँ रेडीमेड दिया था, दिखाई दे रहा है, फॉर कंप्लीट प्रोडक्शन का दिया। एक बार ध्यान देना, फॉर कंप्लीट प्रोडक्शन, रुको इसको ब्लू से दिखाता हूँ। देखो फॉर कंप्लीट प्रोडक्शन का दिया है, रेडीमेड दिया है, तो कंप्लीट प्रोडक्शन के लिए ए को 10 बैच लगा है, बी को बनाने में 5 बैच लगा है, सी को बनाने में 15 बैच लगा है। तो रेडीमेड कंप्लीट प्रोडक्ट का दिया, लेकिन ये पर यूनिट दिया था, ये वाला पर यूनिट दिया है, ठीक है। वो नेक्स्ट आगे आएंगे, अभी ग्रीन से जो अंडरलाइन मारा, तो जो बैच है ना पूरा कंप्लीट प्रोडक्शन का दिया है, रेडीमेड दिया है। ए को बनाने में 10 बैच लगा, बी को 5, सी को 15, तो इसी को लिखेंगे हम लोग, ठीक है। स्टार बना के नीचे लिखता हूँ। नेक्स्ट, नेक्स्ट अब किसके बारे में बात कर रहे हैं सर? नंबर ऑफ बैच है for complete product, number of batch, number of batch for complete product, for complete product, पूरा कंप्लीट प्रोडक्ट बनाने में कितना बैच लगा पहले वो सर्च कर लेते हैं, ठीक है। अब जरा ध्यान देना कितना बैच लगेगा पूरा प्रोडक्ट बनाने में। Number of batch for complete product, तो बेटा 3 प्रोडक्ट बनाए ए बी सी, ऊपर का लिखना है, तो ए कितना बैच लगा था ये देखो ना, अभी दिया था 10 5 15, ठीक है, पूरा कंप्लीट दिया रेडीमेड, 10 बैच 5 बैच 15 बैच, प्लस कर दो, पूरा मिला के हो गया 30 बैच, 30 बैच पूरा तीनों का 30 बैच होता है। तो ये देखो इसके सामने लिख दो 30 बैच, समझ में आया 30 किधर से आया? यस सर, रेडीमेड दिया है। मशीन, इसका ड्राइवर क्या है? नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन। जरा देखो इधर पर यूनिट, एक ग्रीन सेंटर हमारा दिखाई दे रहा है, पर यूनिट, एक यूनिट्स बनाने के लिए 6 मशीन ऑपरेशन लगता है, बी का 3 लगता है, सी का 2 लगता है, लेकिन हमने एक नहीं बनाया, हमने तो ज़्यादा बनाया। तो आज इसका वर्किंग करते हैं और एक स्टार बना के, तो ध्यान देना। अब क्या सर्च करेंगे? Number of machine operation, number of machine operation. एक बार ये हो गया ना तो बाकी इजी है। नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन, तो ये बताओ कंपनी 3 प्रोडक्ट बना रहे हैं, ए बी और सी बरोबर सर। यूनिट्स कितना बना रहे हैं, यूनिट्स क्वांटिटी जिसको बोलते हैं क्वांटिटी। ए बनाए चार हज़ार, बी कितना बनाए थे सर देखो क्वेश्चन में तीन हज़ार, और सी कितना बनाए थे सोलह सौ, बरोबर। Into into number of machine operation. देखो इधर एक यूनिट बनाने के लिए छः तीन दो मशीन ऑपरेशन लगता है, तो इंटू करेंगे मशीन ऑपरेशन से सिक्स थ्री और टू। अब इसको इंटू करोगे तो टोटल मशीन ऑपरेशन मिलेगा, तो फोर थाउजेंड इंटू सिक्स करो, फोर सिक्स twenty four, answer twenty four thousand machine operation. इसका थ्री थ्री जा nine, answer nine thousand machine operation. One thousand six hundred into two तो डबल आएगा, one thousand six hundred two, answer तीन हज़ार दो सौ मशीन ऑपरेशन। सबको प्लस करो, टोटल मशीन ऑपरेशन मिलेगा पूरा ए बी सी का, twenty four thousand plus nine thousand plus तीन हज़ार दो सौ, thirty six thousand two hundred machine operation. सुन रहे हो, machine operation thirty six thousand two hundred machine operation. एकदम सिंपल है, एक पीस बनाने में छः मशीन ऑपरेशन लगता है तो चार हज़ार में इतना मशीन ऑपरेशन लगेगा। एक पीस बनाने में तीन मशीन ऑपरेशन तो तीन हज़ार पीस बनाने में नौ हज़ार मशीन ऑपरेशन, और इसका तीन हज़ार दो सौ सब प्लस करो थर्टी सिक्स टू हंड्रेड। इसी को उठा के ऊपर लिखना है थर्टी सिक्स थाउजेंड कितना टू हंड्रेड, बोलो इतना समझा, थर्टी सिक्स टू हंड्रेड। एक बार इतना आ गया तो बाकी इधर आ जाओ। कॉस्ट पूल क्वेश्चन में दिया है, कॉस्ट पूल क्वेश्चन में दिया है, कॉस्ट ड्राइवर हमने अभी निकाला। इस आंसर को बोल देना ए, इसको बोल देना बी, ठीक है, इसको बोल देना ए, इसको बोल देना बी। तो कॉस्ट ड्राइवर रेट कैसे निकालने का, ए डिवाइड बाय बी करने का, ए डिवाइड बाय बी। तो चलो material twenty nine thousand one hundred divide by thirty eight thousand eight hundred, answer आता है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव। सर क्या लिखूं, zero point seven five पर के जी, पर के जी, क्योंकि वेट के हिसाब से था ना, पर के जी zero point seven five पर के जी चार्ज किया जाएगा। जिधर जिधर मटेरियल जाएगा, मट-, मटेरियल हैंडलिंग जिधर जिधर यूज होगा वहां पर ज़ीरो पॉइंट फाइव पर के जी चार्ज किया जाएगा। नेक्स्ट स्टोरेज का बैच के हिसाब से चार्ज किया जाएगा, तो थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड पूरा खर्चा हुआ, तीस बैच का खर्चा हुआ, तो एक बैच का कितना हुआ, एक बैच का आंसर आता है वन ज़ीरो फोर ज़ीरो पर बैच बोलेंगे इसको, पर बैच बोलेंगे, समझा। चलो अभी इसको डिवाइड करते हैं, thirty nine thousand one fifty divide by thirty six thousand two hundred, इसका थोड़ा घटिया आंसर आता है, लिखो, लेकिन डेसिमल के बाद ना चार डिजिट तक लिखो एक्यूरेसी के लिए, one point zero eight one five लिख रहा हूँ क्योंकि जो पांचवा डिजिट है नाइन है, तो फाइव क्या लिखेंगे, पर मशीन ऑपरेशन, पर मशीन ऑपरेशन।
समझा? पर मशीन ऑपरेशन, यस सर। एक बार इतना हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशन, बाकी अभी और अभी जल्दी सॉल्व हो जाएगा, चिंता ना करें। एक बार इतना हो गया तो अभी हम लोग, अ, याद करो क्वेश्चन नंबर टू क्या पूछे थे, prepare a statement of management showing the product cost of each product. हाँ क्या आपको बताना प्रोडक्ट कॉस्ट कितना है ईच प्रोडक्ट का यूजिंग abc अप्रोच। चलो सुनो, activity based costing में टोटल कॉस्ट पता लगाएंगे पहले। सबसे पहला प्रोडक्ट बनाने में डायरेक्ट मटेरियल लगता है, यस सर। अच्छा सुनो, एक इंपॉर्टेंट बात है, मैंने ऑलरेडी ट्रेडिशनल वाला सिखाया था ना अभी आपको, तो ट्रेडिशनल वाला दिखा देता हूँ। ट्रेडिशनल का जो आंसर था ना, मटेरियल और लेबर का आंसर सेम ही रहेगा, सुन रहे हो? डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर का जो पर यूनिट है ना सेम ही रहेगा, तो वापस करते मत बैठो। एक यूनिट बनाने में डायरेक्ट मटेरियल एट रुपीज़ का लगता है, ट्वेल्व रुपीज़ का, सिक्स रुपीज़ का, लेबर का भी वही है, तो ये दोनों सेम कॉपी पेस्ट करेंगे। लेकिन अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली पहला हम लोग टोटल निकाल रहे हैं। ओके, टोटल प्रोडक्ट को बनाने में टोटल खर्चा कितना लगा वो पता लगा है। तो सुनो, तो डायरेक्ट मटेरियल कितना लिखे ये बताओ। ए, ए हमने कितना बनाया था, चार हज़ार बनाया था, तो चार हज़ार पीस बनाए थे बरोबर। एक यूनिट के पीछे आठ रुपया ट्रेडिशनल में निकाला था मैंने। ऐसी बी कितना पीस बनाए हम लोग, तीन हज़ार पीस बनाए और एक यूनिट के पीछे बारह रुपया, बारह रुपया लगता है। सी कितना बनाया, सोलह सौ और एक यूनिट के पीछे छः रुपया। फिर से बताऊं, यूनिट्स तो क्वेश्चन में दिया था, एट ट्वेल्व सिक्स किधर से आया सर को वापस देख लो, नहीं तो आप बोलोगे सर किधर से लिखे आपने। तो सुनो ना, ये देखो बाजू में किया है, देखो दिखाई दे रहा है एट नहीं दिख रहा है, ये देखो ना एट ट्वेल्व सिक्स, समझा? Yes sir, yes sir, yes sir. तो वही लिखने का जो ट्रेडिशनल में निकाला था वही लिखने का। अब क्या करें, इंटू करने का, क्या करने का बेटा, इंटू। तो four thousand into eight answer thirty two thousand का मटेरियल लग जाएगा फोर, फोर थाउजेंड पीस बनाने में। बी कितना लगेगा, three thousand into twelve answer thirty six thousand का मटेरियल लग जाएगा। बी सोलह सौ इंटू सिक्स आंसर नौ हज़ार छः सौ का। पूरा टोटल यूनिट्स निकाल रहे हैं पहला, बाद में पर यूनिट निकालेंगे। abc में थोड़ा उल्टा कर रहे हैं। नेक्स्ट डायरेक्ट लेबर, टेंशन नहीं लेने का, लेबर ऑलरेडी हमने कैलकुलेट किया था, दिखाओ, यस सर, ये देखो लेबर निकाला था हमने, कैलकुलेट किया था, लेबर हमने कैलकुलेट किया था, ये देखो लेबर activity based costing में लेबर कैलकुलेट किया। देखो ए में एक यूनिट के पीछे देते हैं पाँच रुपया, बी में seven point five ten, five seven point five ten. Okay याद रखो एक पीस बनाने में इतना लेबर लोग को दिया जाता है एक पीस के पीछे, लेकिन हमने एक पीस तो नहीं बनाया। क्या बोले थे सर ने, फाइव, दूसरा क्या बोले थे सेवन पॉइंट फाइव और तीसरा बोले थे टेन। लेकिन हम एक पीस थोड़ी ना बनाए भाई साहब, चार हजार पीस बनाए। बी कितना पीस बनाए, तीन हजार पीस बनाए। सी कितना पीस बनाए, सोलह सौ पीस बनाए। अब कुछ करना नहीं, इंटू करो फटाफट। तो four thousand into five answer B sir का लेबर हो गया।
तीन हज़ार into seven point five answer आता है twenty two thousand five hundred. B का लेबर हो गया direct labour one thousand six hundred into ten answer sixteen thousand C का डायरेक्ट लेबर हो गया। यहाँ तक समझा। अब थोड़ा सा डिफरेंट है बेटा। अब आते हैं प्रोडक्शन ओवरहेड, जिसको फैक्ट्री ओवरहेड बोलते हैं। तो प्रोडक्शन ओवरहेड हमें डिटेल में बांटना है, तो सबसे पहला कौन सा बांटेंगे सुनो, इसको देखो, ये टेबल को देखो। मटेरियल हैंडलिंग पहले लिखेंगे। पहले क्या लिखेंगे बेटा, मटेरियल हैंडलिंग, मटेरियल हैंडलिंग। तो जो मटेरियल हैंडलिंग है बेटा, ये ध्यान देना, मटेरियल हैंडलिंग का रेट तो हमने निकाल दिया zero point seven five पर के जी, लेकिन मटेरियल कितना लगा कुछ नहीं। मैं एक चीज़ दिखाऊं आपको, ये देखो व्हाइट से हाईलाइट कर रहा हूँ, सोलह हज़ार के जी ए में लगा है और रेट है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, बी में लगा है अठारह हज़ार, रेट है जीरो पॉइंट, अरे इसको इससे इंटू करने का दिखाई दिया, इसको इससे इंटू करने का, इसको इससे इंटू करने का, समझा सर समझा, शाबाश। बस कुछ करना नहीं, इंटू करके लिखना है। केजी के हिसाब से हम लोग वसूल करेंगे तो सोलह हज़ार into zero point seven five, eighteen thousand into zero point seven five, four thousand eight hundred into zero point seven five करो, आंसर अभी हटा देता हूँ, ठीक है। यस सर समझा। तो इसी को लिखेंगे हम लोग। तो डायरेक्ट मटेरियल, मटेरियल हैंडलिंग कितना लिखेंगे, सोलह हजार के जी है, सुन रहे हो, सोलह हजार के जी into zero point seven five, point डालना याद से। ऐसी बी में कितना लगा, बी में कितना लगा देख लो इधर ही, बी में कितना लगा एटीन थाउजेंड और फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, यहाँ पर एटीन थाउजेंड के जी और यहाँ पर फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के जी, और के जी का रेट क्या है, एक किलो का भाव ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, ऐसे ही इसका भी ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव से मल्टीप्लाई करो। चलो मल्टीप्लाई करें बेटा, तो sixteen thousand into point seven five answer आता है बारह हज़ार का मटेरियल हैंडलिंग लेंगे ए वाला प्रोडक्ट में, eighteen thousand into point seven five answer आता है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। बी में four thousand eight hundred into point seven five answer तीन हज़ार छः सौ। आपको एक शॉर्टकट बताऊं, आपको एक शॉर्टकट अल्टरनेटिव आंसर और एक दूसरा तरीका ये है कि जो twenty nine thousand one hundred जो खर्चा हुआ ना, इसको ये रेशियो में बांटा, इस रेशियो में बांटा हमने। चेक करना है, चेक करो, ट्वेंटी चेक करो ना, twenty nine thousand one hundred into sixteen thousand, इसका बेस है thirty eight thousand eight hundred, answer आता है बारह हज़ार आता है, बारह हज़ार चेक करो, देखो बारह हज़ार लिखा है, देखो ना, कुछ नहीं, आप इसको रेशियो में बांटा तभी भी वही आंसर आएगा, जादू। क्लियर? तो आप दोनों में से कोई भी एक करो, कोई इशू नहीं। रेशो ही में बांटा और कुछ नहीं, वेट का रेशो में बांटा, जितना भी खर्चा था ना मटेरियल हैंडलिंग का उसको वेट ऑफ द मटेरियल में बांटे, ठीक है। तो weight into zero point seven five, weight into zero point seven five करा। अभी नेक्स्ट कौन सा है बेटा, नेक्स्ट खर्चा स्टोरेज। स्टोरेज को कैसा बांटोगे, बैच के हिसाब से बांटोगे, बैच के हिसाब से, ओके। तो अगला खर्चा लिखेंगे स्टोरेज। तो मेरे को ये बताओ, नेक्स्ट खर्चा लिखेंगे स्टोरेज।
स्टोरेज, जो स्टोरेज है ये बताओ, क्वेश्चन में दिया था ए में स्टोरेज कितना लगता है, दिखाऊं क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दिया था ये देखो 10, बी में 5, सी में 15, इतना बैच लग गया, इतना बैच लग गया, 10 बैच है, 10 बैच है, सुन रहे हो, वो उतना यूनिट्स बनाने को 10 बैच लगा, इसका 10 बैच था, सेकंड वाले का 5 बैच था, है ना बेटा, 5 बैच था, और थर्ड वाले का 15 बैच था। अभी बैच है तो जो रेट रहेगा बैच के हिसाब से रहेगा, जैसा क्लासेस पढ़ाते तो बैच के हिसाब से पढ़ाते हैं ना हम लोग, तो 10 बैच है और एक बैच का रेट क्या है भाई साहब, एक बैच का रेट है 1040 पर बैच, एक बैच का खर्चा है 1040, 1040, 1040 से मल्टीप्लाई करो तो चलो 10 इंटू 1040, सुने 10 इंटू 1040 आंसर आता है 10,400 रुपया। ऐसी 5 बैच इंटू 1040 आंसर आता है 5200। ऐसी इसका 15 बैच इंटू 1040 आंसर आता है 15,600। यहाँ तक समझा? वापिस और एक तरीका मैं बता देता हूँ बेटा, कुछ नहीं किया मैंने, एकदम इजी है, नहीं समझता है तो 31,000 है, देखो इससे दिखा रहा हूँ पोपटी कलर से, 31,200 को ना ब्लू से दिखा देता हूँ। ये जो 31,200 है ना उसको ये रेशो में बांटा मैंने, और कुछ नहीं, ten is to five is to fifteen का रेशो में बांटा, कुछ नहीं, वही आंसर आता है। क्लियर ना? आगे बढ़े, अगला है मशीन। मशीन को कैसा ये करेंगे, नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन के हिसाब से। एक मशीन ऑपरेशन का रेट है 1.0815, तो नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन यहाँ निकाला, ठीक है। तो अगला लिखेंगे बेटा खर्चा में मशीन, है ना। नेक्स्ट नेक्स्ट लिखेंगे बेटा इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी किसका बेस से बांटेंगे, मशीन ऑपरेशन, तो ठीक है। नेक्स्ट लिखेंगे बेटा इलेक्ट्रिसिटी, क्या लिखेंगे सर जी, इलेक्ट्रिसिटी। जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो इलेक्ट्रिसिटी है नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन के हिसाब से बांटेंगे तो नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन है देखो यहाँ निकाला तो दिखाई दे रहा है, देखो जितना चाहिए उतना दिखा रहा हूँ, देखो ऊपर 24,000, 9,000, 3,200, इसी को लिखेंगे 24,000 मशीन ऑपरेशन है, मशीन ऑपरेशन एन एम ओ लिखा हूँ, हाँ क्या मशीन ऑपरेशन है। ऐसी इसका 9,000 मशीन ऑपरेशन है, एम ओ मतलब मशीन ऑपरेशन शॉर्टकट लिखा हूँ। और इसका लास्ट वाले का 3,200 मशीन ऑपरेशन। तो बेटा एक मशीन ऑपरेशन का रेट क्या है, मशीन ऑपरेशन पर रेट 1.0815, यस सर, इसको इंटू करेंगे 1.0815 से मल्टीप्लाई करने का। सुने बेटा किससे इंटू करना है, 1.0815 से मल्टीप्लाई करना है। तो सुनो इसको भी इंटू करो, इससे 1.0815 से मल्टीप्लाई करो, इसको भी मशीन ऑपरेशन को 1.0815 से मल्टीप्लाई करो। चलो तो four twenty four thousand, nine thousand और थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, तो twenty four thousand into one point zero eight one five answer आता है twenty five thousand nine fifty six. चलो बी का nine thousand into one point zero eight one five answer आता है, राउंड ऑफ करेंगे, आठ ना चलना मत लिखो, नाइन सेवन थ्री फोर। नेक्स्ट तीन हज़ार दो सौ इंटू तीन हज़ार दो सौ into one point zero eight one five answer आता है, इसको भी राउंड ऑफ करो थ्री फोर सिक्स वन। वाह, सबको ये स्टेज पे टोटल कर देना, ये पूरा मिला के ओवरहेड था बेटा, पूरा मिला के ओवरहेड था ये स्टेज पे। चलो टोटल कर देते हैं, ये देखो यहाँ से टोटल करो मटेरियल का पूरा टोटल सीधा सीधा लिख दूंगा, तो thirty two thousand plus twenty thousand plus twelve thousand plus ten thousand four hundred plus two five nine five six total आता है one zero zero one zero zero three fifty six. इसको बोलेंगे टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट पूरा प्रोडक्ट का खर्चा। ऐसी बी का टोटल करते हैं, इसका टोटल करो, आंसर आता है एट सिक्स नाइन थ्री फोर। चलो सी का टोटल करते हैं, nine thousand six hundred plus sixteen thousand plus three thousand six hundred plus fifteen thousand six hundred plus three four six one, total आता है four eight two sixty one. Match हुआ? रुको, ये तो टोटल हो गया ना, पर यूनिट भी तो निकालना है, तो ये बताओ वैल्यू से लिख रहा हूँ, यूनिट्स, यूनिट्स कितना बनाए थे, यूनिट्स अभी तो याद हो गया, इधर चार हज़ार, बी बनाए थे तीन हज़ार और ये बनाए थे सोलह सौ, बरोबर ना। इसको ये रुपीस है, यूनिट से डिवाइड करो तो पर यूनिट का कॉस्ट आए, कॉस्ट पर यूनिट। तो बेटा कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकालोगे, cost per unit A divide by B करने का, ए डिवाइड बाय बी, तो डिवाइड करो A divide by B, rupees का हमेशा न्यूमेरेटर में रखने का, तो one zero zero three five six divide by four thousand answer आता है। अभी राउंड ऑफ करो, डेसिमल के बाद दो डिजिट तक ही लिखो, ट्वेंटी फाइव पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है। एक यूनिट के पीछे खर्चा इतना आता है as per activity based costing. चलो बी का करते हैं, eighty six thousand nine thirty four पूरा खर्चा है, लेकिन, अ, तीन हज़ार के पीछे इतना खर्चा, तो एक पीस के पीछे कितना खर्चा हुआ, answer twenty eight point nine eight. Clear. Next last का सोलह सौ यूनिट्स बनाने का forty eight thousand two sixty one हुआ, forty eight thousand two sixty one खर्चा हुआ सोलह सौ पीस बनाने का, तो एक पीस बनाने में खर्चा कितना हुआ thirty point one six. Okay, problem complete नहीं हुआ, लास्ट में थोड़ा कमेंट लिखना है कि बेटा तेरे मेरे बीच में डिफरेंस क्यों है इतना। Third, what are the reason for difference in the product cost under the two approach, difference क्यों है, तो आप उसका कारण बता देना। क्या बताने का बेटा, बोलने का तो डिफरेंस, क्या बोलने का, the difference in the product is because of the different method of overhead. सुने, सुनो बेटा, रीजन लिख देना, the difference in the cost of two is due to the difference in the overhead borne by each product, ठीक है ना। ओवरहेड में अलग होने की वजह से डिफरेंस है दोनों का आंसर। और ABC appear to be more accurate. चलो बताता हूँ। ट्रेडिशनल बोलता है कि जो ओवरहेड है ना लेबर के बेस पे वसूल करो। तो कंपनी ने ए चार हज़ार पीस बनाया, बी वाला तीन हज़ार बनाया, सी वाला सोलह सौ बनाया, तो इसको आवर्स में कन्वर्ट किया तो सबको समझना दो हज़ार कैसा आया, दो हज़ार, दो हज़ार दो सौ पचास, सोलह सौ, तो इतना आवर्स हो गया। तो सब प्लस किया तो कितना आवर्स हो गया, five eight five zero hours हो गया। बाद में ओवरहेड रेट कैसे निकालोगे, दैट खर्चा डिवाइड बाय that hours, तो सत्रह रुपये एक घंटे का वसूल करेंगे। तो उसके बेस पे हम लोग प्रोडक्ट का ये बनाए। तो पर यूनिट कॉस्ट कैसे निकाला, मटेरियल का चार किलो रेट दो रुपया, दो रुपया सब में इंटू कर, लेबर कैसे एक घंटे का दस रुपया, तो जीरो पॉइंट फाइव बताया ना कैसा आता था, zero point five, zero point seven five, one hour से कितना, तो five seven point five ten. Production overhead एक घंटे का सत्तर रुपये, आप भी तो बताया एक घंटे का सत्तर रुपये वसूल करेंगे, लेकिन इस जॉब को करने को एक घंटा नहीं लगा, आधा घंटा लगता है, जीरो पॉइंट फाइव। इस जॉब को करने को जीरो पॉइंट सेवन फाइव लगता है, इस जॉब को करने को एक घंटा लगता है। ये तो समझा ना, zero point five, zero point seven five कैसे निकाला हमने, या तो पहले इसको कंप्लीट कर लो। तो कॉस्ट पर यूनिट आ गया एक पीस का, बाद में इसको यूनिट से मल्टीप्लाई किया, किससे मल्टीप्लाई किया बेटा, यूनिट से मल्टीप्लाई किया तो टोटल कॉस्ट आ गया। बात करता हूँ। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि वो जो सबसे इंपॉर्टेंट क्या था इस क्वेश्चन में, सर ने ये कैसे निकाला। देखो यहाँ पे जो वर्किंग किया था कि डायरेक्ट लेबर मिनट्स दिया था थर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स का मतलब होता है जीरो पॉइंट फाइव आवर्स, है ना। कैसा करने का, थर्टी डिवाइड बाय सिक्सटी करने का। ऐसे ही फोर्टी फाइव मिनट्स लगता है, तो फोर्टी फाइव मिनट्स का मतलब होता है जीरो पॉइंट सेवन फाइव आवर्स, कैसे करने का, फोर्टी फाइव डिवाइड बाय सिक्सटी करना। ऐसे ही सिक्सटी मिनट्स का मतलब होता है एक घंटा, तो एक घंटा, ठीक है, zero point five, zero point seven five और वन आवर। अब उसके बेस, इसके बाद हमने किया एक्टिविटी। एक्टिविटी में क्या बोले थे, जो मटेरियल हैंडलिंग है वेट कैसे वसूल करने का, तो वेट पता लगा है, वेट कैसे निकालने का, units into KG, units into KG weight मिला। वेट कितना मिला सर, thirty eight thousand eight hundred KG मिला। तो इस thirty eight thousand eight hundred से डिवाइड करो, पर केजी का रेट आता जीरो पॉइंट सेवन फाइव। ऐसी स्टोरेज कैसे चार्ज करेंगे, बैच कैसे चार्ज करेंगे, तो बैच पूरा रेडीमेड दिया था कंप्लीट प्रोडक्शन का, तो दस बैच लगा, पाँच बैच लगा, पंद्रह बैच लगा, पूरा मिला के तीस बैच लगा, तो तीस को यहाँ लिखने का, डिवाइड करो, रेट आता one zero four zero पर बैच। मशीन को चार्ज करेंगे पर मशीन ऑपरेशन के हिसाब से, नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन के हिसाब से, तो नंबर ऑफ मशीन ऑपरेशन निकाल थर्टी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड, इसको डिवाइड करो तो आपको मशीन ऑपरेशन, आप इसको डिवाइड करोगे तो रेट आएगा one point zero eight one five पर मशीन ऑपरेशन चार्ज किया जाएगा। एक बार इतना हो गया तो बाकी फिर से वापस आ जाओ, आपका टोटल कॉस्ट मटेरियल और लेबर का आंसर सेम रहता है, वो जो रेट वहाँ निकाले थे ट्रेडिशनल में वही रेट लेना, eight five twelve five six seven point five ten unit से मल्टीप्लाई कर दो। प्रोडक्शन ओवरहेड दो तरीका बताया, या तो आप इसको इससे इंटू करो, जैसे एक मटेरियल का वापस रिकॉल करता हूँ, मटेरियल का, मटेरियल का रिकॉल करता हूँ, देखो ब्लू से अंडरलाइन हाईलाइट कर रहा हूँ, मटेरियल सोलह हज़ार के जी और के जी का भाव जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो सोलह हज़ार को एक बार इससे इंटू करने का, फिर अठारह हज़ार into zero point seven five करना है, बाद में चार हज़ार आठ सौ into zero point seven five करना है। या तो ऐसा करो, या तो दूसरा तरीका, दूसरा तरीका twenty nine thousand one hundred को, twenty nine thousand one hundred को इस रेशियो में बांट दो, सीधा सीधा इस रेशियो में बांट दो, इस रेशियो में बांट दो, एक ही है, जादू है, सेम आंसर आएगा। दो तरीका है, या तो इंटू करो या तो रेशियो में बांट दो, डायरेक्ट आंसर आएगा। ठीक है, हटा देता हूँ। तो एकदम इजी टेक्निक है और ऐसी बाकी भी करने का एज्यूम करता हूँ, समझ में आया। फिर मटेरियल किया, मटेरियल हैंडलिंग किया, स्टोरेज भी किया, इलेक्ट्रिसिटी बांटा, टोटल कॉस्ट आया और यूनिट्स को डिवाइड किया तो पर यूनिट कॉस्ट आया। ओके, एज्यूम करता हूँ लेक्चर समझ में आया। Thanks for watching the video. Video अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, मुझे अच्छा लगेगा। ओके, और फ्रेंड के साथ भी शेयर करना। और जो बच्चे लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हैं अभी जैन में, उसके बाद all the best for the exam बेटा। Thanks for watching the video once again, bye bye.